दोस्तों, भारत को लोग डिजिटल भारत के रूप में जानने लगे हैं क्योंकि हम बहुत तेजी से डिजिटलाइजेशन की ओर आगे बढ़ रहे हैं। ऑनलाइन पेमेंट करने के मामले में तो हम अमेरिका से भी आगे निकल चुके हैं। आज से एक हफ्ते पहले आपने खबर सुनी होगी कि भारत की यूपीआई सर्विसेज को फ्रांस में लॉन्च कर दिया गया है। अब खबर निकलकर सामने आ रही है कि आज यानी 12 फरवरी को फ्रांस के बाद श्रीलंका और मॉरिशस में भी यूपीआई सर्विसेज को लॉन्च कर दिया गया है। ये काफी बड़ी डेवलपमेंट है जिसके बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे। वहीं पर हमारी दूसरी खबर क़तर से निकलकर सामने आ रही है, जिसे सुनकर हर इंडियन के आंखों में खुशी के आंसू है। दरअसल दोस्तों, क़तर द्वारा अरेस्ट किए गए आठ फॉर्मर इंडियन नेवी ऑफिसर को रिहा कर दिया गया है और किस तरह से प्रोटोकॉल तोड़ते हुए क़तर ने यह स्टेप उठाया है, इसके बारे में भी इस वीडियो में आगे हम बात करेंगे। दोनों खबर काफी इंटरेस्टिंग है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दरअसल दोस्तों, भारत आज के समय में टेक्नोलॉजी से लेकर नए नए इनोवेशन करने में सबसे आगे है और धीरे धीरे भारत के लोगों का टैलेंट दुनिया भर में फैल रहा है। भारत की यूपीआई सर्विसेज को भी बहुत सराहना मिल रही है। फ्रांस में लॉन्च होने के बाद अब श्रीलंका और मॉरिशस में भी यूपीआई सर्विस सिस्टम को लॉन्च कर दिया गया है। यानी अब इन दोनों देशों में भारत का कोई भी नागरिक वैसे ही पेमेंट कर सकेगा जैसे वो इंडिया में करता है। इसके लिए उसे बस स्कैनर से स्कैन करना है और रुपए में पेमेंट हो जाएगा। वहीं मॉरिशस में रुपए कार्ड सर्विसेज को भी लॉन्च किया जाएगा। इस खास मौके पर मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने कहा है कि भारत फिनटेक इनोवेशन और डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में एक लीडर बनकर सामने आया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के डेवलपमेंट एक्सपीरियंस और इनोवेशन को पार्टनर कंट्रीज में शेयर करने के लिए स्ट्रॉन्ग स्टेप लिए हैं। वहीं पर इस लॉन्च से दोनों देशों के बीच faster seamless digital transaction experience और डिजिटल कनेक्टिविटी को बढ़ावा मिलेगा। वहीं जो लोग भारत से श्रीलंका या मॉरिशस ट्रेवल करने जा रहे हैं या फिर जो लोग श्रीलंका और मॉरिशस से भारत आ रहे हैं, दोनों को ही यूपीआई सर्विसेज की वजह से पेमेंट करने में बहुत आसानी होगी। मॉरिशस में रुपए कार्ड सर्विसेज के लॉन्च होने से मॉरिशस बैंक्स को रुपए मैकेनिज्म के आधार पर कार्ड इशू करने में आसानी होगी और ये रुपए कार्ड के यूजेस को भारत और मॉरिशस दोनों ही फैसिलिटेट करेगा। कुल मिलाकर ये खबर भारत के लिए काफी ज्यादा अच्छी है क्योंकि भारत के यूपीआई की कमांड अब दुनिया भर के देशों में बढ़ती जा रही है। फिलहाल बढ़ते हैं हमारी आज की दूसरी बड़ी खबर की तरफ, जो कि भारत के लिए किसी विक्ट्री से कम नहीं है। दरअसल क़तर की जेल में बंद आठ फॉर्मल इंडियन नेवी ऑफिसर को रिहा कर दिया गया है। इसके लिए भारत ने पूरी ताकत लगा दी थी और आखिरकार भारत इन ऑफिसर को बचाने में कामयाब हो गया। दोस्तों, क़तर में इन फॉर्मर नेवी ऑफिसर्स को डेथ सेंटेंस की सजा सुनाई गई थी। इसके बाद भारत की तमाम कोशिशों की वजह से इनकी सजा को माफ कर दिया गया था और अब इन्हें रिहा भी कर दिया गया है।
आठ में से सात रिटायर्ड Navy ऑफिसर्स भारत पहुँच भी चुके हैं। ये भारत के लिए बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक अचीवमेंट है, जो कि हर इंडियन के लिए प्राउड मोमेंट है। दोस्तों, ये इंडियन ऑफिसर रिटायर होने के बाद क़तर की एक कंपनी अल धारा में काम कर रहे थे। वहीं इंडियन Navy में काम करने वाले इन ऑफिसर्स के एक्सपीरियंस की प्राइवेट कंपनियों की जरूरत रहती है। इसी वजह से कई सारे ऑफिसर रिटायर होने के बाद प्राइवेट कंपनियों के साथ काम करने लगते हैं। इसी तरह इंडियन Navy से रिटायर्ड ये आठ ऑफिसर क़तर की प्राइवेट कंपनी अल धारा के साथ काम कर रहे थे। इसी दौरान क़तर और इटली के बीच सबमरीन को लेकर एक डील साइन की जाती है। इस डील से रिलेटेड किसी भी जानकारी को पब्लिक नहीं किया जाता, लेकिन कुछ टाइम बाद मीडिया रिपोर्ट सामने आती है जिसमें यह दावा किया जाता है कि भारत के रिटायर्ड Navy ऑफिसर इसराइल के लिए जासूसी कर रहे हैं और क़तर इटली की डील से रिलेटेड जानकारी हासिल कर रहे हैं। इसके बाद एक और मीडिया रिपोर्ट्स में यह कहा जाता है कि नाट Navy ऑफिसर को इसराइल के लिए जासूसी करने के आरोप में अरेस्ट कर लिया गया है। आपको बता दें, क़तर और इसराइल के बीच 36 का आंकड़ा है। ऐसे में जब इन ऑफिसर पर ऐसा आरोप लगाया जाता है तो क़तर इन्हें फौरन अरेस्ट कर लेता है। अक्टूबर 2022 में इन रिटायर्ड Navy ऑफिसर को अरेस्ट करने के बाद जेल में डाल दिया जाता है और 2023 में अल धारा कंपनी अपने ऑपरेशन को बंद कर देती है। इसके बाद अक्टूबर 2023 में एक और शॉकिंग न्यूज सामने आती है, जिससे पता चलता है कि क़तर की कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस ने इन ऑफिसर को डेथ पेनल्टी की सजा सुनाई है। इन ऑफिसर को बचाने के लिए भारत सरकार क़तर की एपिलेट कोर्ट में अपील दायर करती है, जहाँ इन ऑफिसर्स की डेथ पेनल्टी को माफ कर दिया जाता है। इसके बाद भारत फिर से क़तर के अंदर एपिलेट कोर्ट से ऊपर हाईएस्ट कोर्ट में अपील दायर करता है और इसी का रिजल्ट है कि Navy ऑफिसर को निर्दोष बताते हुए रिहा कर दिया गया है। आठ में से सात Navy ऑफिसर भारत भी आ चुके हैं। भारत के इन ऑफिसर को बचाने के लिए इतने ज्यादा प्रयास इसलिए किए गए क्योंकि सबसे पहले तो ये इंडियन Navy ऑफिसर्स थे, जिसकी वजह से इंडियन Navy की इमेज खराब हो रही थी। दूसरा, क़तर और भारत के रिलेशन बहुत अच्छे हैं, लेकिन इस इशू की वजह से दोनों देशों के बीच कॉन्फ्लिक्ट बढ़ रहा था। तीसरा, इन ऑफिसर्स ने 20 साल तक इंडियन Navy में सर्विस दी है, तो ऐसे में भारत का भी फर्ज बनता है कि इन्हें बचाने के लिए पूरी कोशिश की जाए और ये भारत की कूटनीति की सबसे बड़ी जीत में से एक है। इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही भारत सरकार द्वारा उठाए गए इन कदमों के लिए कमेंट बॉक्स में एक जय हिंद लिखना ना भूलिएगा। इन्फॉर्मेशन और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारी आने वाली डेली ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबा लें। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।